हेलो फ्रेंड्स, SSC CHSL 2019 की जो वैकेंसी आई है, जो ट्वेल्थ पास कैंडिडेट्स के लिए है, उसकी पूरी डिटेल इस Video में है। जैसे कितनी वैकेंसी है, क्वालिफिकेशन क्या है, सिलेबस क्या है डिटेल में, Skill & Typing Tests कैसे होगा, क्या क्राइटेरिया होगा, एग्जामिनेशन डेट कब है, रिजर्वेशन का स्टेटस क्या है, इसके अलावा भी बहुत सारी जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों, मैं हूं सन्मय प्रकाश और आप देख रहे हैं YouTube channel Sarkari Job News. अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें, साथ में ये बेल आइकन है उसे भी दबाएं। तो देखिए, ये छप्पन पेज का नोटिफिकेशन है, काफ़ी लंबा चौड़ा है, पढ़ना मुश्किल होता है, इसलिए मैंने सारी डिटेल समरी इस Video में दे दी है। एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि ये वैकेंसी 2018 की है। नोटिफिकेशन में आप देखेंगे 2018 लिखा है, लेकिन 2019 में जारी हुआ है 5 मार्च को। तो अप्लाई करने का लास्ट डेट है 5 अप्रैल 2019 शाम 5 बजे तक। अभी एप्लीकेशन आप ऑनलाइन कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा लास्ट डेट है ऑनलाइन फ़ी के लिए 7 अप्रैल। ओके, एग्जामिनेशन टायर 1 का 1 से 26 जुलाई 2019 को होगा और टायर 2 का एग्ज़ाम 29 सितंबर 2019 को होगा। तो पद देख लेते हैं कौन-कौन से पद हैं इसमें। तो लोअर डिवीजन क्लर्क यानी LDC, junior secretariat assistant, postal assistant, sorting assistant, data entry operator. तो इतने तरह के पद हैं। और ये जो भर्तियां होंगी वो केंद्र सरकार की तमाम मिनिस्ट्रीज़ में होंगी, मंत्रालयों में, डिपार्टमेंट्स में और ऑफिसेज में। और हाँ, इसमें इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए भी आरक्षण है, जैसे S C, S T, O B C, इन सब के लिए तो आरक्षण है ही। इसके अलावा इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन यानी ई डब्ल्यू एस के लिए भी आरक्षण दिया गया है। तो टोटल कितनी वैकेंसी है इसके बारे में अभी नहीं बताया गया है नोटिफिकेशन में, इसकी सूचना बाद में दी जाएगी एसएससी के द्वारा। पे स्केल देख लेते हैं कितना है इन पदों के लिए। तो एलडीसी और जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट यानी जेएसए का जो पे होगा पाँच हज़ार दो सौ रुपये से लेकर बीस हज़ार दो सौ रुपये होगा और ग्रेड पे होगा उन्नीस सौ निन्यानवे रुपया। इसके अलावा जो बाकी पद हैं जैसे postal assistant, sorting assistant, data entry operator, उनका पे बैंड है पाँच हज़ार दो सौ रुपये से लेकर बीस हज़ार दो सौ रुपये और ग्रेड पे होगा चौबीस सौ रुपये। ओके, जैसे मैंने पहले बताया टोटल कितनी वैकेंसी है ये अभी नहीं बताया गया है, ये डिस्क्लोज किया जाएगा। तो जैसे ही डिस्क्लोज होता है मैं आपको दूसरे Video में बता दूंगा। तो अब देख लेते हैं educational qualification क्या है। तो सिंपल सा है, ट्वेल्थ पास होने चाहिए। किन किन पदों के लिए? तो LDC, junior secretariat assistant, postal assistant, sorting assistant, data entry operator, इसके लिए।
इसके अलावा अगर आप सीएजी ऑफिस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, तो उसके लिए ट्वेल्थ में साइंस स्ट्रीम के साथ मैथमेटिक्स सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। बाकी पदों के लिए केवल ट्वेल्थ भी है, किसी भी स्ट्रीम से, चाहे आर्ट्स हो या कॉमर्स हो, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। कहाँ पर अप्लाई करना है तो S S C dot N I C dot in website पर। एज लिमिट देख लेते हैं। Age limit eighteen to twenty seven years है, अट्ठारह से सत्ताईस साल, और एज का कैलकुलेशन होगा एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस के आधार पर। अब मैं डिटेल में बता दूं कि आपका जन्म दो अगस्त उन्नीस सौ बिरानवे से एक अगस्त दो हज़ार एक बीच में होना चाहिए, तभी आप फॉर्म भर पाएंगे। अनरिजर्व के लिए ये क्राइटेरिया है। एज लिमिट में रिलैक्सेशन है, जैसा दूसरी नौकरी में होता है एसएससी के। एससी एसटी को पाँच साल की छूट मिलेगी, ओबीसी को तीन साल, दिव्यांग अनरिजर्व को दस साल की छूट है, दिव्यांग ओबीसी को तेरह साल की छूट है और दिव्यांग एससी एसटी को पंद्रह साल की छूट मिलेगी। ओके, एप्लीकेशन फ़ी हंड्रेड रुपीज़ है ओनली, तो किसी भी माध्यम से आप इसे पे कर सकते हैं, ऑनलाइन या ऑफलाइन। तो आप देख लेते हैं सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। टायर वन में जो पैटर्न होगा वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा। कंप्यूटर पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, सिक्सटी मिनट ड्यूरेशन के आपको एग्जामिनेशन देना होगा। पहला है इंग्लिश लैंग्वेज, जो बेसिक नॉलेज के आधार पर होगा। पच्चीस प्रश्न होंगे दो दो नंबर के, यानी टोटल फिफ्टी मार्क्स के। दूसरा है जनरल इंटेलिजेंस, इसमें भी मार्क्स वैसे ही रहेंगे और क्वेश्चन भी वैसा ही होगा। तीसरा है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, यानी बेसिक अर्थमेटिकल स्किल। और चौथा है जनरल अवेयरनेस, ये भी पच्चीस क्वेश्चंस होंगे दो दो नंबर के, तो टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, दो सौ नंबर का एग्जामिनेशन होगा। देखिए बताया गया है कि मार्क्स का नॉर्मलाइजेशन भी होगा। देखिए ये रहा डिटेल सिलेबस, ये है इंग्लिश लैंग्वेज का, ये है जनरल इंटेलिजेंस का, ये वाला है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। इसमें काफ़ी कुछ है, जैसे number system, fundamental arithmetical operations, algebra, इसके अलावा geometry, mensuration, trigonometry, statistical charts, ये सब इसमें शामिल हैं। और ये सिलेबस है जनरल अवेयरनेस का। इसे आप पॉज करके डिटेल देख सकते हैं। वैसे इसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने वो दे दिया है, तो आप डिटेल सिलेबस भी देख सकते हो डाउनलोड करके। एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग भी है, हर गलत आंसर पर आपके पॉइंट फाइव अंक कट जाएंगे। अब देख लेते हैं अगला जो होगा टायर टू एग्जामिनेशन होगा, वो हंड्रेड मार्क्स के होंगे पेन एंड पेपर मोड में।
इसमें 200 से 250 वर्ड का एसे लिखना होगा। इसके अलावा एक लेटर या एप्लीकेशन भी लिखना होगा जो कि 150 से 200 वर्ड का होना चाहिए। ये इंग्लिश या हिंदी किसी भी एक लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं, ओके, लेकिन कोई एक ही लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करना होगा। टायर टू में क्वालिफाई करने के लिए मिनिमम मार्क्स 33% है, लेकिन जो मेरिट बनेगा उसमें इसका भी नंबर शामिल होगा। तो आपको दोनों में ही टायर वन में भी अच्छे मार्क्स लाने होंगे और टायर टू में भी अच्छे मार्क्स लाने होंगे। इसके बाद होगा टायर थ्री एग्जामिनेशन, वो स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट होगा, ओके। ये टेस्ट कंप्यूटर पे देने होंगे, ये जो भी टाइपिंग टेस्ट है, और क्वालिफाइंग नेचर का होगा केवल। देखिए, डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो स्पीड है रखी गई है वो 8000 की एक घंटे में प्रेस होने चाहिए, ओके। लेकिन एग्जामिनेशन 15 मिनट का होगा और इस दौरान टाइप करने के लिए 2000 से 2200 की का मैटर दिया जाएगा। मतलब 2000 से 2200 कैरेक्टर का आपको मैटर दिया जाएगा, उसे टाइप करना है डेटा एंट्री के रूप में। इसके अलावा सीएजी ऑफिस के लिए थोड़ा सा चेंज है डेटा एंट्री ऑपरेटर का। वहाँ पर टाइपिंग स्पीड 15,000 कैरेक्टर पर आवर होनी चाहिए, लेकिन एग्जामिनेशन 15 मिनट का होगा और 3700 से 4000 यानी 4000 कैरेक्टर का मैटर आपको टाइप करने को दिया जाएगा। लेकिन एलडीसी, जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट यानी JSA, postal assistant, sorting assistant, ये जो पद हैं इसके लिए टाइपिंग टेस्ट इंग्लिश और हिंदी में होगा और कोई भी एक लैंग्वेज कैंडिडेट चुन सकते हैं। ये ऑनलाइन एप्लीकेशन के समय ही चूज करना होगा। इंग्लिश सेलेक्ट करने वालों को टाइपिंग स्पीड 35 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए मिनिमम, और हिंदी सेलेक्ट करने वालों को 30 वर्ड प्रति मिनट होनी चाहिए मिनिमम, और 10 मिनट का वक्त मिलेगा टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो ये था डिटेल SSC CHSL 2019 की वैकेंसी के लिए। वैसे तो इसे SSC CHSL 2018 ही कहेंगे क्योंकि ये 18 की वैकेंसी है जो कि 2019 में आई है। तो इस Video में आपने सब कुछ जाना। इसके अलावा भी कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में तुरंत टाइप कीजिए, मैं कोशिश करूंगा कि आपको जल्द से जल्द इसका आंसर दूं।